हलो दोस्तों शड़ेई मोड में आपका स्वागत है बिहार दरोगा भरती 2020 से किस 26 दिसंबर 2021 को जो भी अभिहारती एक्जाम देना चाह रहे हैं वो ये सब इधान का टेस्ट जरूर लगाईएगा और अपना स्कोर भी बताईएगा कुमेंट बोक्ष में सभी कुशन को किस उजना के तहट सोफा गया था यहां पर मैं बता दूंक कि मांट बेंटर यह बने थे बने धानम राखियेगा यह क्याम देखियेगा तो बहुरत से एक अलग और देश बनता है पकिस्तान पकिस्तान जब भारत से बना था तो दो पकिस्तान पने थे एक पुर्वी पकिस्तान जो की आज के डेट में बंगलादेश है एक पश्यमी पकिस्तान जो की आज के डेट में पकिस्तान है क्योंकि बंगलादेश जो है यह जो पुर्वी पकिस्तान था उनुश्यों 71 में इस से अलग हो गया था और अभी ये इसका नाम बंगला देश से ये ध्यान मर रखिएगा और जो हमारा देश का सबसे ज़्यादा लंबा इंटरनेशनल बाउंडरी किसके साथ बनता है तो वहीं बंगला देश के साथ बनता है सबसे लंबा अंतराश्टी सीमा अगे चलते हैं कोशन कहने का मतलब यह है आपके सामने अपसन है सभी अपसन पढ़ते हुए को आपको लगाना है तो किये हमारे सबिधान में सबिधान सोसोधन करनी के परकिरिया का वर्णन है आर्टिकल 368 के अंतरगर ठीक अब यहाँ पर देखिएगा यह प्रवधान कहां सरी आगए य यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अमिर्का अमिर्का से मुख रुप से दिखिएगा तो फंडमेंटल राइट जो कि भारती सभीधान के भाग तीन में दिया हुआ है यह अमिर्का के सभीधान से और कनाड़ा से क्या परोधान लिया गया है तो जो अस्टेट और आपको इसका जो रिलेशन है ना यह कनाड़ा वाला मोडल पाधारी थे यह भी ध्यान में रखिएगा कुशन नबर तीन देखिए नीजी संपती के अधिकार को मौलिक अधिकार के सुची से किसके द्वरा हटा दिया गया था देखिए नीजी संपती का अधिकार मिसकी आपको 50 को लागू था तो समय साथ आपको मौलिक अधिकार थे लेकिन सातवा जो मौलिक अधिकार है यह संपती का अधिकार था इसे हटा दिया गया 24 सभिधान सो सुधन 1978 द्वरा मौराइजी देशाई कि उस समय सासन था और इसे आर्टिकल 301 में डाल दिया गया और इसे एक ली मेंगने काटा कहा जाता है भारत के सविधान के भाग जो तीन है इसे भारतिय सविधान का मेंगने काटा भी बोला जाता है और यह परधान कहां से लिया गया मौलिक अधिकार के दियूए से सुधराज अमिर्का से लिया गया है उसके बील ओफ राइट्स से आगे चलते है question number 4 दिखे, सबीधान के किस अनुशेद के परधान के तहत सरकार ने अप प्रिष्चता किसे कहते चुवा छूत जीसी बोला जाता है तो सवीधान की किश अनुशेद में है तो इसमें आप देख लिए सभी अपसंस द्यान पूरवक तो अब परश्चेता या छुवा छुट का अंत आप देखिएगा ये आर्टिकल आपको 17 में मिलेगा और उपाधियों का अंत देखिएगा आर्टिकल आपको 18 में मिलेगा त कृष्य नबर 5-ठिक एये कौंसा वइध्यक राष्टपती द्वारा ननत वापस लोटाये अगर सकता है तो कौन से ऐसे अईए इसे विधियक है जो कि राष्टपती नत वापस लोटा सकते हैं नहीं अपना मव जूरी रोक सकते हैं ये कौन से बिध्यक है सब्हूंद अध़ी लोग समझ गए होगी यह धन विध्यक धन वीद्यक के मामने में लोगसभा कदिक आपको सक्ती दिया गया अगर धन विध्यक राज्षभा में जाता है, तो 14 दिन के अंतर पारित सब्सक्राइब करना होता है तो ऑर धन विद्यवक में राष्ठ पती नठ वापस लोटा सकता सक्ता है धन विध्यक होता है तब तो काम होगा पूरे भारत में तो यह 5 कैंसर के वाजिएगा सी होजएगा और के छलते गवार शिक्स देखिए निवन में कौन राष्टपती के चुनाओं में हिस्सा नहीं लेता है इसमें ये बताना है कि कौन से राष्टपती के चुनाओं में हिस्सा नहीं लेते हैं तो दीखे जो राष्टपती के चुनाओं होता है ये जो हिस्सा लिया जाता है ये एक तो राज सभा के सदस लेते है लोगसभा के निर्वाची सदस लेते हैं और राज के अलग-अलग विधान सभा जो है उसके निरवाची सदस तता दिल्दी और पंदोचेरी में जो किंदर्सासीत राज 201 दिली, पांदूचरी लेकिन वहां प्रभी बिधान सभा है उसके भी सदस आपको इसमें भाग लेते हैं लेकिन कहीं भी बिधान परिषद के सदस भाग नहीं लेते तो six cancer क्या हो जागा यहाँ पर यह भाग नहीं लेते और विधान परिषद कौन-कौन राज्यों में है तो मन्याता प्राप्त करने के लिए कितने सीट होनी चाहिए माली यह संसद है या विधान सभा भी बोल सकते हैं विधान परसत कहीं भी तो विपक्ष होते हैं तो विपक्ष के रूप में आपको होने के लिए आपको कम से कम कितने सीट होनी चाहिए ठीक तो जितना सीट है उसके 1 10th जो होना चाहिए बिपक्स के रूप में होने चाहिए ठीक आपको देखिएगा तो लोग सभा है तो लोग सभा के पूरे शीट के 1 10th मिस से 1 बए 10 अगर राज सभा है तो राज के सभा के भी 1 बए 10 अगर कोरम की बात किया जम इसकी बैठाख होने के लिए तो वो भी आपको एक बता दस ही होना चाहिए ठीक यह गड़पूर्ती या कोरम खा जाता है तो इस कैंसर क्या हो जागा यहाँ पर यह फूल छंता का एक बई दस होना चाहिए ठीक सब्धान के किस अनुसूची के तहत संसद का हर सदस सपत या परतिगान लेता है तो सब्धान के किस अनुसूची के तहत संसद का हर सदस सपत या परतिगान लेता है सपत लेते हैं संसद के सदस उदस राष्टपती भी उपराष्टपती भी यह सब सपत लेते हैं या परतिगान यह आपको किस किस अनुसूची में वनन है तो भार नियंत्रक और महालेखक परिक्षक द्वारा प्रस्तुत किया जाता है तो कौन से आपको है समीति जो कि नियंत्रक और महालेखक परिक्षक द्वारा प्रस्तुत किया जाता है उसका audit report को ठीक यह आपके सामने अपसान है बहुत महतपूर कोशन है यहांस लगाईएगा यह हो यहां पर आपका सभी अपसन है तो प्रोक्टिम स्पिकर क्या होते हैं जब आप देखिएगा कि लोग शभा का चुनाOUT होता है, तो उस शमय जो आपको शपत दिलाते है, सदसु क्या, ठीक तो वही आपको Protium speaker भी होते हैं, जैसे कि सदसु को सपत दिलाता है, और एक अस्थाई speaker की चुने जाने करता है, जब कि अस्थाई speaker नहीं चुने जाते हैं, और फिर सभी सदस जो होते हैं, जब उनको सपत उपत ले लेते हैं, तो आपको अपने में से एक आपको कौन चुनते हैं, तो speaker चुनते हैं, अध्यस चुनते हैं, इसकी लोगसभा के speaker चुनते हैं, question number 11, देखे, मुक्ष चुनाव अयुक्त का कारकाल है, जो मुक्ष क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, मुक्ष चुनाव अयुक्त की कोन करता है, यह राष्ट पती करते हैं, यह विद्हान मर के question पूशकता है, आगे चलते है, question number 12, question, सभिधान का कौन सा अनुछेद, राज विधान मंडल को, उस राज की अधिकारिक भासा के रूप में हिं करता है, फिर सभिधान का कौन सा अनुछेद, राज विधान मंडल, जो राज का लगलग विधान मंडल होते हैं, उस राज की अधिकारिक भासा के रूप में हिंदी, या मालेजे उस राज की जो आपका राज भासा है, उसको अपनाने की अनुमती देता है, ठीक, यह कौन सा अनुषेद है, यह आपको बताना है, जैसे कि बिहार ही है, बिहार में सबसे प्रतम भासा के रुप में आपको राज भासा के रुप में हिंदी है, और दोतिये में उर्दु आता है, ठीक, यह कौन सा अनुछेद के अंतरकत आपको दिया जाता है, यह आपको बताना है, उच्छे नियाले इसके हाई कोट और आपको सुप्रीम कोट उच्तम नियाले दोनों का अधिकार छेत्र में क्या आता है बहुत महतपूर कोश्य नहीं हापर दिखे दोनों का अधिकार छेत्र में क्या आता है सबसे पहले मौलिक अधिकार का सरक्षण मौलिक अधिकार के सरक्षड दिया है केंदर राज के बीच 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 बीबाद दिया है केंदर और राजी के बीच एक तरफ केंदर हो या एक तरफ पुरे राज़ो हो या एक तरफ कुछ राज़ो हो और दूसरे तरफ भी कुछ राज़ो हो ये सब जो भी बिवाद का न्विनाय किया जाता है ये आपको सुप्रीम कोड़ द्वारा किया जाता है ये आपको हाई कोड़ द्वारा नहीं दो राज्यों के बीच भी बिवाद हो तो वो भी सुप्रीम कोड़ द्वारा किया जाता है सब इधान के उलंगन के खिलाब सरच चर। इस पर क्या है। उच्छ न्याले और उस्तम न्याले दोनुकम अधिकार दिया गए है मौलिक अधिकारका सरचड़के से तो old चलr 32 को तहता आप जा सकते हैं उस्तम न्याले और और ёटुश मेडिकल 226 के तहता आप है I think सभी लोग यह जानते होंगे एक शाठवा सभिधान से सुधन जो है यह मतदान के उम्रे 21 से लेके 18 वर्स्त किया गया था यह कब एक अगर कोई भी लोग बोट डालना चाहता है क्या भारति सभीधान के समवर्ति सुची के अंतरगत आता है भारति सभीधान में देखे एक आपको संग सुची हैं जिस पर केंद्र सर्कार कानून बनाता है और एक है समवर्ति सुची पर दोने बनाते हैं केंद्र और राज सरकार जो आता है स्थ carry ये राज सुचि क अंतर गता है तो ये तो नहीं होगा मृत्य सूचि नयागरिक्ता जो आता है येंद्र सरकार इंud느쟁 त्रेड यूनियन जो है नया ये गया तो पंद्रा कांगरेस के अधियक्ष थे डिंखे सांगरेस के अधियक्ष्य तो फैसे लिखियो में है कि निमिलीखित में कौन सवतंतरता के दोरां कांग्रेस के अध्यक्ष थे आपके सामने हैं तो कांग्रेस के अध्यक्ष जो सवतंतरता के सबसे पहले अरक्षित शीटों की संख्या अधिक होगा जब वहां पर अनुसूचित जन जाती की संख्या अधिक होगा तो यहां पर आप समझ लीजे तो यहां पर दो बात ध्यान में रखिएगा सबसे ज़्यादा जहां पर जंगली छेतर होगा वहीं पर लगभा लगभा अनुसूचि जन जाती की संख्या पाया जाएगा मद्दपर्देश को स्वयापर्देश भी बुला जाता है मद्दपर्देश में बन के दृष्टी से देखिएगा तो बहुत ही अच्छा पर्देश है और मद्दपर्देश में सुयाविन को उत्वादन सबसे ज़यादा होता है यह सब याद रखियेगा आगे चलते हैं, question number 18 देखिए, निमलेखित में कौन सा कथन, तिरे संकु संसद का वणन करता है, यह आपको बताना है, तो दीके तिरे संकु संसद कहा किसे जाता है, एक संसद जिसमें कोई पार्टी को असपस्ट बहुमत ना हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, तिरे संकु सं मिलता है, तो उसे हम लोग तिरे संकु संसद बोलते हैं, इसकी देखिएगा कुछ दो पार्टी मिलकर सरकार बना लेती है, या कुछ तीन-चार पार्टी मिलकर सरकार बना लेती है, और अपना-पना जो भी काम है, वो करती है, ठीक, ताठारक एंसर क्या हो जाएगा, question number 19 दीखे, निर्गामी, lame duck session, संसद का क्या अर्थ है? यह बताना है, निर्गामी या, lame duck session जिसे बोला जाता है, इसका मतलब क्या होता है? क्योंकि यह आप news में देखिए गा, आपके सामने अप्सन है, बताएए इसका मतलब क्या होता है? क्योशन- पूचा हुआ है PCS में, इस किसका मतलब क्या होता है लेम डग सेसन का मतलब होता है है यहां पर दिखिएगा लोग सभाण के बिखितन के पहले संसत का अन्तिम शुआंपत्रę नीरगम पर किसका नियंतर्ड है भारत पर दो से सब्धिय में और होता है तो संचित निदृ की जे चां! सब्रतों से निर्वाचन से संदित भीबाद कों तयो करते हैं या करता है घしました भारत को उप्राष्ट पती जो कि राज सभा के साभा पती भी होते हैं तो भारत के उप्राष्ट पती की निर्वाचन से समंधित अगर विबाद होता है तो इसका कौन सुनवाई करेगा इस बारे में ठीक यह करता है सुरोच नियाले करता है भारत के आपको उप्राष्ट प गठित की गई थी सभीधान बनाने के लिए और अलग लग शदस द्वारा ये तो सभीधान सभा के गठन किया गया था 9 दिसंबर 1946 को और इसी समय आपको उधगाटन के अध्यक्षता जो किया गया था और अस्थाई तोर पर डाक्टर सचिदान अंसिन्धा द्वारा किया गय अगे चलते हैं और उसके बाद दिखिएगा 13 दिसंबर याद रखिएगा 13 दिसंबर 1946 को जो आहलन लहरू ने उध्यस प्रस्ताव प्रस्तुत किया था सभीधान सभा में ये भी याद रखिएगा बहुश्य नबर 24 दिखिए निमलिखित में कौन भारत के राष्टपती के एक्षा तक ही पद पर बना रहा सकता है जब तक राष्टपती चाहते हैं तब ही तक वो अपने पद पर बना रहता है ये आपको बताना है कि ये कौन से है ठीक ये हो जाएंगे आपको जिसके नि निम्तम ऑयो 35 वर्स और उप राष्टपती भी बनने के लिए निम्तम ऑयो 35 वर्स ये तीनों बात ध्यान मर कियागा कोश्चन पूशकता है आई चलते हैं किशन नमर 25 दिखिए किसी राजी की विधान शभा में अधिक्तम कितने सदस हो सकते हैं कि राजी की विधान सबहा जादा है विहार के जो विधान सभा है यह 243 सीटों की संख्या और विधान परसत के 75 है लोग सभा की सीटों की संख्या बिहार में 40 है और राज सभा के 16 सीट है अब यहां पर मैं आपको बता दू कि कुछ अपवाद में भी है कम हुआ कुछ अपवाद भी है जहां पर विधान सभा कि संख्या कम है गुआ और अच्रपदेश टोटल 25 कुश्चन में आपको कराया इस 25 कुश्चन में आपने कितने सुष्चन सही कि जरूर बताईएगा आप सभी लोगों को पता है कि आपकी एक्जाम में 15-16 कुश्चन स बिधान से आते हैं और पेटी के साथ सभी एक्जाम में भी इतना ही कुश्चन लगभग आता है आपका तो यह महतपोर सब्जेक्ट हो जाता है तो इसको थ्रोली अच्छे से अध्यन कीजिएगा और जो भी मैं टेस्ट बीच बीच में आपको लेते रहूंगा उसे भी ध जर्निवाद